मोहनपुर नाम के एक छोटे से गाँव में प्राचीन बरगद के पेड़ के पास सुशीला नाम की एक बूढ़ी गरीब महिला अपने अपाहिज बेटे मदन के साथ रहती थी। मदन बचपन से ही दोनों पैरों से चल नहीं सकता था। मिट्टी और भूसे से बनी सरला की छोटी सी झोपड़ी गाँव के किनारे पर खड़ी थी, जिस पर अक्सर राहगीरों का ध्यान नहीं जाता था। अपने जीवन की गरीबी और कठिनाइयों के बावजूद सुशीला भगवान राम में अपनी अटूट आस्था के लिए जानी जाती थी। एक और दिन बीत गया और अभी तक मेरे भगवान राम नहीं आए हैं। लेकिन मुझे पता है कि वो आएँगे। वो एक दिन मेरे दुखों को दूर करने ज़रूर आएँगे। मुझ गरीब की झोपड़ी में वो ज़रूर आएँगे।
माँ, प्यास लगी है।
हाँ बेटा, अभी देती हूँ। पानी भी और रोटी भी। ये रही राम जी की थाली और ये तेरी।
माँ, मैं तुम्हें बचपन से उनकी थाली लगाते हुए देख रहा हूँ। माँ, क्या तुम्हें पक्का विश्वास है कि भगवान राम हमारी झोपड़ी में आएँगे?
हाँ बेटा, मुझे पूरा विश्वास है। मेरे राम मेरी झोपड़ी में ज़रूर आएँगे। वो जानते हैं मैं उनकी प्रतीक्षा में आँखें बिछाए बैठी हूँ। उन्हें मुझे दर्शन देने आना ही होगा। हर दिन सुशीला अपनी झोपड़ी को साफ़ करती थी और अपने मिट्टी के बर्तन में चावल और दाल का एक छोटा सा हिस्सा पकाती थी। इस उम्मीद में कि राम जी उससे मिलने आएँगे। उसकी आस्था को लेकर गाँव वाले अक्सर उसका मज़ाक उड़ाते थे, जिनमें गाँव का जमींदार भी शामिल था। जब भी वो उस रास्ते से गुजरता, सुशीला को देखकर बहुत हंसता।
<laughs> सुशीला, तुम और तुम्हारी कल्पनाएँ। <laughs> जितना मर्ज़ी अपनी इस टूटी फूटी झोपड़ी को सजा लो, भगवान राम तुम जैसी गरीब बुढ़िया से मिलने नहीं आने वाले।
जमींदार साहब, आप जब भी इधर से गुजरते हो, मुझे यही बात कहते हो। एक दिन ऐसा आएगा जब आप देखते रह जाओगे, जब मेरे राम मेरी झोपड़ी में आएँगे। मेरा दिल मुझसे कहता है कि राम आएँगे।
अरे उम्र के साथ साथ अक्सर ऐसा हो जाता है। खैर, हमें क्या? करो इंतज़ार, हम भी देखते हैं। अरे जमींदार साहब, क्या इन छोटे गरीब लोगों के मुँह लगना? चलिए, वहाँ पेड़ की छाया में खटिया लगा दी है। आप वहाँ आराम से पेड़ की ठंडी छाया में बैठो और ठंडी ठंडी हवा का आनंद लो।
सुशीला को आदत थी रोज़ाना ऐसे ताने सहने की। वो किसी की भी बात का बुरा नहीं मानती थी। वो तो सिर्फ़ अपने प्रभु श्री राम की भक्ति में ही लीन रहती थी। एक दोपहर में जब सुशीला गाँव के बाहर लकड़ियाँ इकट्ठा कर रही थी, दो युवा और सुंदर साधु साधारण कपड़े पहने हुए उसकी झोपड़ी के पास आए। उनकी उपस्थिति शांत थी और उनकी मुस्कान बहुत ही कोमल थी।
माँ, क्या हमें थोड़ा पानी मिल सकता है? हम बहुत दिनों से यात्रा कर रहे हैं। हमारे पास पानी समाप्त हो गया है।
हाँ हाँ मेरे बच्चों, कृपया अंदर आओ। भोजन का समय है। मैं तुम दोनों के लिए भोजन भी लाती हूँ और साथ में पानी भी।
माँ, कौन आया है?
बेटा, दो ऋषि पधारे हैं, यात्रा पर निकले हैं, इसीलिए कुछ देर यहाँ विश्राम करना चाहते हैं। ये मेरा बेटा है मदन। सुशीला भोजन की थाली लगाने लगी, तभी दूसरे युवा ऋषि ने सुशीला से पूछा,
माँ, आपने भोजन की ये तीन थालियाँ क्यों लगाई हैं? हम तो केवल दो ही हैं।
बेटा, ये थाली भगवान राम के लिए है। मैं जब भी भोजन लगाती हूँ तो एक थाली भगवान श्री राम के लिए निकालती हूँ, क्योंकि मुझे यकीन है कि एक ना एक दिन वो मेरी इस झोपड़ी में ज़रूर आएँगे और इस भोजन को ग्रहण करेंगे। ये लो बेटा, खाओ। सुशीला की बातें सुनकर दोनों युवा ऋषि मुस्कुरा दिए। उन्होंने घंटों बातें की। युवा ऋषियों ने गाँव, सुशीला के जीवन और राम जी के प्रति उसके अटूट विश्वास के बारे में उसकी कहानियाँ ध्यान से सुनी। जैसे ही शाम हुई, युवा ऋषि जाने के लिए खड़े हो गए।
आपसे मिलकर और आपकी प्रभु श्री राम के प्रति भक्ति को देखकर सचमुच हृदय आनंद से भर गया।
धन्यवाद। बस अब तो मेरी इच्छा है कि राम जी भी ऐसे ही मुझसे मिलने आए, जैसे आप आए हैं।
तुम्हारी भक्ति जीत गई माँ। देखो, मैं तुमसे मिलने आ गया। तुम्हारी भक्ति मुझे यहाँ तुम्हारी झोपड़ी में खींच लाई।
सुशीला देखती है दोनों युवक राम और लक्ष्मण के रूप में आ जाते हैं। सुशीला को कुछ पल के लिए तो अपनी आँखों पर यकीन ही नहीं हुआ। उसकी खुशी का ठिकाना नहीं था। उसकी भक्ति जीत गई। उसे अपने प्रभु श्री राम के दर्शन हो गए।
बस माँ, अब दुख के दिन दूर हो गए। अब आपको चिंता की कोई ज़रूरत नहीं। अब मेरे आशीर्वाद से सब कुछ ठीक हो जाएगा।
भगवान श्री राम आशीर्वाद का हाथ उठाते हैं। मदन के पैर ठीक हो जाते हैं और वो उठकर खड़ा हो जाता है। वो भी हाथ जोड़कर भगवान श्री राम और लक्ष्मण के सामने खड़ा था। सुशीला की आँखों से आँसू बहते ही जा रहे थे। देखते ही देखते सुशीला की झोपड़ी सोने की हो गई। उसके घर में धन भंडार भर गए। उसकी झोपड़ी में राम आ गए। सुशीला को आशीर्वाद देकर भगवान राम और लक्ष्मण अंतर्ध्यान हो जाते हैं। जिन लोगों ने सुशीला का मज़ाक उड़ाया था, वे अब उसके अटूट विश्वास से आश्चर्यचकित थे।
माँ, तुम्हारा विश्वास जीत गया। प्रभु श्री राम और लक्ष्मण हमारी कुटिया में आए। देखो, उन्होंने मुझे ठीक कर दिया। हमारी गरीबी भी दूर कर दी। हमारे जीवन के सारे दुख दूर कर दिए माँ।
हाँ बेटा, अब हमारे दुख के दिन दूर हो गए। हाँ मेरे बच्चे, प्रभु श्री राम ने हमारे जीवन के सारे दुख दूर कर दिए।
अब सुशीला बहन मुझे माफ़ कर दो। मैंने तुम्हारा हमेशा मज़ाक उड़ाया, पर आज हमारी आँखों के सामने सारी सच्चाई है। तुम्हारी भक्ति सचमुच बहुत सच्ची है। तुम्हारी झोपड़ी में राम आ गए सुशीला बहन। तुम सत्य कहती थी कि तुम्हारी झोपड़ी में राम ज़रूर आएँगे।
सब गाँव वाले भी सुशीला की भक्ति की बहुत प्रशंसा करते हैं और सब सुशीला से यही सीख लेते हैं कि भगवान पर अटूट विश्वास बहुत ज़रूरी है, तभी हमें सच्ची भक्ति का फल प्राप्त होता है। बहुत समय पहले की बात है, भरतपुर नामक गाँव में चंदन नाम का एक लड़का रहता था। वो स्वभाव से बहुत आलसी था, परंतु उतना ही वो भोला भाला भी था। वो दिन भर कोई काम नहीं करता था, बस सारा दिन खाना और सोना ही उसकी आदत थी। उसके परिवार के सदस्य भी उसे जब काम करने के लिए कहते तो वो बहाना बनाता। ऐसे ही एक दिन।
अरे चंदन, जब देखो तब सोया रहता है। आलस छोड़ और जाकर कोई काम कर।
तेरा भाई लाखन सही कह रहा है चंदन, तुझे कोई काम ढूंढना चाहिए। कब तक तेरा भाई अकेले मेहनत करता रहेगा?
आप सबके ताने सुन सुनकर तो मैं तंग आ गया हूँ। कोई तो स्थान होगा जहाँ मुझे बिना कोई काम किए भोजन मिलता रहे। अब मैं कुछ दिनों के लिए गाँव से बाहर घूमने जा रहा हूँ।
इतना कहकर चंदन घर से निकल पड़ा। यूँ ही भटकते हुए वो एक आश्रम में पहुँचा। वहाँ उसने देखा कि आश्रम में एक गुरुजी हैं और उनके साथ उनके शिष्य जो बस मंदिर की पूजा करते हैं और कोई काम नहीं करते। उसने मन में सोचा,
हम्म यहाँ तो कोई काम धाम नहीं, बस पूजा ही तो करनी है। अगर मैं यहाँ रहने की व्यवस्था कर लूँ तो मेरे लिए बहुत बढ़िया बात हो जाएगी। एक बार पूछ लेता हूँ। प्रणाम गुरुजी, मैं दूर गाँव से आया हूँ। अगर आपको कोई परेशानी न हो तो क्या मैं यहाँ कुछ दिन आपके आश्रम में रह सकता हूँ? हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम इस आश्रम में अवश्य रुक सकते हो। लेकिन गुरुजी, मैं कोई काम नहीं कर सकता हूँ। पता नहीं काम करने के नाम पर मुझे आलस घेर लेता है। तो यहाँ कोई काम नहीं करना है, बस पूजा करनी होगी। ठीक है गुरुजी, वो तो मैं कर लूँगा।
उस दिन से चंदन गुरुजी के आश्रम में रहने लगा। न कोई काम, न कोई धाम और समय पर खाने को भोजन भी प्राप्त हो जाता था। इसलिए चंदन पूजा पाठ पूरी लगन से करता था और प्रभु भक्ति में भजन गाता था। ऐसे ही चंदन को आश्रम में रहते महीना भर हो गया था। एक दिन चंदन पूजा पाठ के सभी कार्य करके जब भोजन करने रसोई में गया।
अरे आज तो रसोई में खाने की कोई तैयारी ही नहीं है। गुरुजी आज खाना नहीं बनेगा क्या? चंदन, आज एकादशी है। आज आश्रम में सबका उपवास है और आज तुम भी उपवास रखो, आज भोजन नहीं बनेगा। नहीं नहीं गुरुजी, अगर मैंने उपवास कर लिया तो कल का दिन नहीं देख पाऊँगा। मैंने कभी भी उपवास नहीं रखा और मैं उपवास नहीं रख सकता। मैं तो बिल्कुल भूखा नहीं रह सकता, मुझे तो बहुत भूख लगती है।
ठीक है चंदन, अगर तुम्हें उपवास नहीं रखना तो तुम मत रखो, पर खाना भी तुम्हारे लिए कोई और नहीं बनाएगा। तुम्हें अपना खाना स्वयं बनाना पड़ेगा।
चंदन तो स्वभाव से निरा आलसी था, उसे तो बस बैठकर खाने की आदत थी, पर भूख भी तो शांत करनी थी, मरता क्या न करता, गया रसोई में। लकड़ी, आटा, तेल, घी, सब्ज़ी लेकर चंदन अभी खाना बनाने बैठा ही था, तभी गुरुजी आ गए।
चंदन, तुम आज नदी के उस पार जाकर रसोई बना लो, और जब तुम भोजन बना लोगे तो राम जी को भोग ज़रूर लगा लेना। ठीक है गुरुजी, मैं भोजन तैयार करके भोग लगा दूँगा, अब मैं चलता हूँ।
चंदन ने नदी पार पहुंचकर पहली बार जैसे तैसे खाना बनाया।
ये भोजन बनाना तो कितना मुश्किल कार्य है। चलो जैसे तैसे बन ही गया, अब जल्दी से खा लेता हूँ। बहुत जोरों की भूख लगी है, पर याद आया, गुरुजी ने कहा था कि भोजन करने से पहले राम जी को भोग लगाना है। आओ मेरे राम जी, भोग लगाओ जी। प्रभु राम आइए, श्री राम आइए, मेरे भोजन का भोग लगाइए। अरे मेरा भजन भी समाप्त हो गया, भोजन ठंडा हो रहा है, पर भगवान तो आए नहीं।
जब कोई नहीं आया तो चंदन बेचैन हो गया कि यहाँ तो भूख लग रही है और राम जी आ ही नहीं रहे। भोला मानस जानता नहीं था कि प्रभु साक्षात तो आएँगे नहीं, पर गुरुजी की बात मानना ज़रूरी है। पर चंदन भी अपनी बात पर डटा रहा।
देखो प्रभु राम जी, मैं समझ गया कि आप क्यों नहीं आ रहे हो। मैंने रूखा सूखा बनाया है और आपको तर माल खाने की आदत है। आप इसीलिए नहीं आ रहे ना? तो सुनो प्रभु, आज आश्रम में भी कुछ नहीं बनाया, सबका एकादशी का व्रत है, खाना हो तो ये भोगी खा लो।
वो कहते हैं ना, भगवान भी भक्त के वश में होते हैं। श्री राम अपने भक्त की सरलता पर बड़े मुस्कुराए और माता सीता के साथ प्रकट हो गए।
गुरुजी ने तो कहा था कि राम जी आएँगे, पर यहाँ तो माता सीता भी आई हैं और मैंने तो भोजन बस दो लोगों का बनाया है। अगर एक को भोजन खिलाऊँगा तो दूसरे को ना पूछूँ तो वो भी तो अच्छी बात नहीं है ना। कोई बात नहीं, मैं आज इन दोनों को ही भोजन खिला देता हूँ, मैं आज भूखा रह लूँगा।
प्रभु, आपके इस भक्त ने तो भोजन बहुत ही स्वादिष्ट बनाया है।
तभी तो मैंने तुम्हें यहाँ अपने साथ आने का आग्रह किया था। प्रभु, आप दोनों को मेरे हाथ का भोजन स्वादिष्ट लगा, ये जानकर मुझे बहुत खुशी हुई है। पर मुझे लग रहा था कि आप अकेले आएँगे, पर आप तो दो लोग आए हैं, इसलिए मैं भूखा रह गया। पर अगली एकादशी पर ऐसा ना करना, पहले बता देना कि कितने जन आ रहे हो, और हाँ थोड़ा जल्दी आ जाना।
भगवान राम चंदन की भोली भाली बातों को सुनकर मुस्कुराने लगे और माँ सीता के साथ प्रसाद ग्रहण करके चले गए। अगली एकादशी तक चंदन सब भूल गया। उसे लगा कि प्रभु ऐसे ही आते रहेंगे और प्रसाद ग्रहण करते रहेंगे, इसलिए उसने किसी को भी ये बात नहीं बताई। फिर एकादशी आई तो चंदन सोच में पड़ गया।
कहीं ऐसा ना हो कि आज भी दो लोग पधारें तो फिर मैं भूखा रह जाऊँ, इसलिए आज मैं पहले से ही तीन लोगों का भोजन बना लूँगा।
गुरुजी, मैं नदी पार रसोई बनाने जा रहा हूँ, पर आज थोड़ा ज़्यादा अनाज लगेगा, भोजन पर दो लोग आते हैं।
<laughs> लगता है तू भूख के मारे बावला हो रहा है। ठीक है, ले जा और अनाज ले जा।
अब की बार चंदन ने तीन लोगों का खाना बनाया, फिर राम जी को पुकारा।
प्रभु राम आइए, सीता राम आइए, मेरे भोजन का भोग लगाइए।
भगवान की महिमा भी निराली है, उन्हें भी अपने भक्त के साथ हँसी ठिठोली करने में बड़ा मज़ा आता है। इस बार श्री राम माता सीता के साथ भरत, लक्ष्मण, शत्रुघ्न और हनुमान जी को लेकर आ गए।
अरे ये क्या, एक का भोजन बनाया तो दो आए, आज दो का भोजन बनाया तो पूरा खानदान आ गया। लगता है आज भी भूखा ही रहना पड़ेगा।
चंदन ने सबको भोजन खिलाया और बैठे बैठे देखता रहा। अनजाने ही उसकी आज भी एकादशी हो गई। फिर अगली एकादशी पर चंदन ने गुरुजी से कहा,
गुरुजी, ये आपके प्रभु राम जी अकेले क्यों नहीं आते? हर बार कितने सारे लोग ले आते हैं, इस बार अनाज ज़्यादा देना।
ये चंदन हर बार मेरे से अनाज बढ़ा कर ले जाता है। कहीं ये अनाज को बाज़ार में बेचता तो नहीं है। मुझे इसके पीछे जाकर देखना पड़ेगा। ठीक है चंदन, भंडार में से जितना अनाज चाहिए ले लो।
चंदन जब अनाज लेकर नदी पार चला गया तो गुरुजी भी छुपकर उसे देखने चल पड़े।
इस बार भोजन पहले नहीं बनाऊँगा, पता नहीं कितने लोग आ जाएँ। पहले बुला लेता हूँ, फिर बनाता हूँ। प्रभु राम आइए, श्री राम आइए, मेरे भोजन का भोग लगाइए।
देखते ही देखते सारा राम दरबार मौजूद हो गया। राम जी मुस्कुराए, सीता माता भी गदगद हो गई चंदन के मासूम जवाब से।
प्रभु, ये क्या? हम सब तो आपके साथ यहाँ पर भोजन के लिए पधारे हैं, पर यहाँ पर तो प्रसाद तैयार ही नहीं है।
प्रभु, इस बार मैंने ना खाना नहीं बनाया।
क्यों? चंदन, आज तुमने हमारे लिए प्रसाद क्यों नहीं बनाया?
राम जी भोजन बनाकर क्या फ़ायदा? मैं तो भूखा ही रहूँगा, फिर क्या फ़ायदा बनाने का? आप ही बना लो और खुद ही खा लो।
क्या करें भैया? भक्त की इच्छा है, पूरी तो करनी ही पड़ेगी। चलो लग जाओ काम पर। लक्ष्मण, तुम लकड़ी काट लो। देवी सीता, तुम आटा गूंथ लो। मैं चूल्हे की तैयारी
राम जी के साथ सब मिलकर रसोई बनाने लगे। चंदन एक तरफ़ बैठकर देखता रहा। माता सीता राम जी के साथ जब रसोई बना रही थी तो कई ऋषि मुनि व यक्ष गंधर्व प्रसाद लेने आने लगे।
यहाँ तो कोई दिखाई नहीं दे रहा। ये बिना भोजन बनाए अकेला भूखा क्यों बैठा है? चंदन बेटा, क्या बात है? खाना क्यों नहीं बनाया?
गुरुजी, आप अच्छा किया गुरुजी, आप आ गए। देखिए कितने लोग आते हैं प्रभु के साथ।
मुझे तो यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा, सिवाय तुम्हारे और अनाज के।
एक तो इतनी मेहनत करवाते हैं प्रभु, भूखा भी रखते हैं और ऊपर से गुरुजी को दिख भी नहीं रहे। ये और बड़ी मुसीबत है। राम जी, आप गुरुजी को दिख क्यों नहीं रहे?
चंदन, मैं उन्हें नहीं दिख सकता।
क्यों? गुरुजी तो बड़े पंडित हैं, ज्ञानी है, विद्वान है, उन्हें तो बहुत कुछ आता है, उनको क्यों नहीं दिखते आप?
माना कि उनको सब आता है, पर वे सरल नहीं हैं तुम्हारी तरह, इसलिए उनको नहीं दिख सकता।
गुरुजी प्रभु कह रहे हैं कि आप सरल नहीं है, इसलिए आपको नहीं दिखेंगे।
वाकई, मैंने सब कुछ पाया, पर तुम्हारी तरह सरलता नहीं पा सका, और प्रभु तो मन की सरलता से ही मिलते हैं। पर हे प्रभु श्री राम, मेरी आपसे विनती है कि मुझे अपने दर्शनों से कृतार्थ करें।
प्रभु श्री राम प्रकट हो गए और गुरुजी को भी दर्शन दिए। इस तरह एक भक्त के कहने पर प्रभु ने रसोई बनाई। गुरुजी समझ चुके थे कि चंदन मन का बहुत ही भोला भाला है और भगवान तो अपने भक्तों के सच्चे प्रेम को लालायित रहते हैं। चंदन को भगवान के साक्षात दर्शन की बात सुनकर उसकी माता और भाई भी बहुत गर्वित होते हैं। चंदन अब घर लौट आया था। वो अपनी माँ और भाई के कामों में भी हाथ बटाने लगा था। उसे विश्वास था कि वो जो भी भोजन बनाएगा, प्रभु श्री राम उसे ज़रूर खाने आएँगे।